देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होई सुखारे। जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे शानदार वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम रूपक अलंकार पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों देख सकते हैं यार, ये बहुत ही साधारण और सिंपल उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा और देवी मैया की कृपा से आप सभी लोग आज इस रूपक अलंकार को एकदम क्लियर कर सकते हैं, समझ जाएंगे। और आप जो है इसको इतना साधारण तरीके से समझेंगे ना कि आप जो है अपने शब्दों में भी लिखेंगे और दूसरों को भी बताएंगे कि यार सर, मुझे सर ने ऐसा बताया था और उसके बाद जो है मेरा रूपक अलंकार क्या हो गया, एकदम क्लियर हो गया। ठीक है, तो आप लोग जो है शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो देखिए सबसे पहले हम समझते हैं परिभाषा क्या कहता है कि जब किसी भी वस्तु को किसी दूसरी वस्तु के समान बताया जाता है, यानी जब किसी भी वस्तु को किसी दूसरी वस्तु के समान बताया जाता है और उसमें कोई अंतर नहीं रह जाता, वहाँ रूपक अलंकार होता है। तो देखिए सबसे पहले दोस्तों समझिए, जैसे मान लीजिए कोई भी वस्तु है, हाँ, यानी जब किसी भी वस्तु को, कोई भी वस्तु है एक और दूसरा कोई वस्तु है के समान बताया जाता है, लेकिन उसमें क्या है, कोई अंतर नहीं होता, तो वहाँ हमारा सिंपल क्या होता है, रूपक अलंकार। जैसे मान लीजिए एक हमारा एक वस्तु ये है और दूसरा हमारा एक वस्तु है, और इन दोनों को क्या किया जाता है, दूसरे के समान बताया जाता है, लेकिन कोई भी अंतर नहीं होता, यानी समान तो है लेकिन कोई भी अंतर नहीं है। ठीक है, अब देखिए उदाहरण के माध्यम से और समझिए कि जैसे यहाँ दिया देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होई सुखारे। तो यहाँ देख सकते हैं देवी पूज पद, यानी यह देख सकते हैं कि यहाँ देवी मैया के जो पद को किसके समान बताया गया है, कमल के समान। तो देख सकते हैं, तो यह क्या हो गया, हमारा एक सिंपल सा रूपक अलंकार हो गया। ठीक है, और उसके बाद देख सकते हैं यह सिंपल सा हमारा उदाहरण हो गया। अब चलिए इसका हम थोड़ा सा स्पष्टीकरण भी समझ लेते हैं ताकि हमारा जो है ये क्या हो सके, एकदम क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ पर सिंपल कहा गया कि यहाँ पर जो है पद में कमल का, यानी देख सकते हैं देवी मैया के जो पद को किससे तुलना की गई, कमल से। सुर में मुनि का जो है निषेध रहित आरोप होने से क्या होता है यहाँ पर रूपक अलंकार, मतलब किसी भी प्रकार का यहाँ पर जो है अंतर नहीं है, तो वह जो है हमारा क्या होता है, रूपक अलंकार। सिंपल आप समझ लीजिए, जहाँ पर कोई भी अंतर न हो, जहाँ पर कोई भी दो वस्तुओं के बीच अंतर न हो, वहाँ हमारा रूपक अलंकार होता है। ठीक है, और ये उदाहरण बहुत ही सरल है, आप समझ भी गए होंगे और आपको याद भी हो गया होगा। तो दोस्तों आप हमें अभी तुरंत कमेंट करके बताइए कि क्या यह उदाहरण आपको अच्छा लगा और क्या जो है अब आप जो है इसके बाद जो है रूपक अलंकार को भूल पाएंगे या नहीं। अब बात ही क्या है यार, अब तो आप भूल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि दोस्तों मैं इस उदाहरण के माध्यम से एकदम क्लियर कर चुका हूं। और हाँ दोस्तों, कमेंट में जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, क्योंकि आप दोस्तों कमेंट करेंगे तो मुझे मालूम होगा कि यार जो मैं आप सबके लिए मेहनत करके कुछ यूनिक चीज़ लाता हूँ उसके माध्यम से आप लोग समझ पाते हैं कि नहीं। ठीक है, तो कमेंट करके ज़रूर बताएगा।
उसके बाद दोस्तों एक बात और आप सबके लिए मैं चाहूँगा कि यार इसे ज़रूर बताइए अगर यह करिए, क्योंकि यार यहाँ से मैं आप सबके दस नंबर कंप्लीट कराना चाहता हूँ कि तार समतंग के संपादक कौन थे, यज्ञ साहब थे कि याकूब खान थे। देखिए बहुत ही क्या है इंपॉर्टेंट, यह जो हमारा बहुविकल्पी है और बहुत ही सरल है, तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और कमेंट करके ये भी बताएगा कि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा कि नहीं। और हाँ दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही बहुत ही शानदार और यूनिक तरीके से वीडियो लाता रहूँगा। और अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी टॉपिक का वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इसी तरह लोग आप सभी लोग तैयारी करते रहें और मैं आप सबके लिए ऐसे ही शानदार तरीके से जो है वीडियो लाता रहूं। बस यही देवी मैया कृपा करें। चलिए, जय हिंद, जय भारत।